जा सकती है जहाँ फ़ायदा मिले। जी।
जी, मतलब साफ है कि वो बी टीम जरूर बनना चाहेगी। मिश्रा जी, मैं आपके पास आऊँगा, अंतिम टिप्पणी मैं आपसे चाहता हूँ। जो aam aadmi party की पूरी पॉलिटिक्स है, कांग्रेस की संभावनाओं पे कितना असर डाल रही है गुजरात में? जी, अनम्यूट कर लीजिए।
मिश्रा जी से मैं इसी से संबंधित एक क्वेश्चन और पूछना चाहता हूँ। मिश्रा जी गुजरात के हैं वो। मिश्रा जी, जमीनी ये तो चल रहा है जो सामने दिखाई दे रहा है, आ, लेकिन लेकिन नहीं मिश्रा जी, एक एक सवाल हमारा है आ, इसी से जुड़ा हुआ, अम्बरीश जी ने पूछे, ये तो जो दिखाई दे रहा है सामने वो मीडिया में और ये सब दिखाई दे रहा है, गुजरात में रियल विपक्ष कौन है आज की तारीख में भी?
देखिए, अगर इतिहास गुजरात का लेके चला जाए, देखिए, अगर पास्ट रिकॉर्ड से लेकर आप अभी तक चल रहे हैं और इतिहास देखते हैं तो बड़े बड़े दिग्गजों ने बड़ी बड़ी रीजनल पार्टीज खड़ी की थी। चिमन भाई पटेल ने किमलोप खड़ी की थी, शंकर सिंह वाघेला ने खड़ी करी, बड़े बड़े लोगों ने बड़ी बड़ी पार्टीज खड़ी करी, लेकिन मूलतः टक्कर मेन दो ओपोनेंट्स में ही रही आज तक, मतलब लास्ट तक। लास्ट इलेक्शन में भी aam aadmi party आई थी और आ, कुछ उसका वो चला नहीं। तो अगर इस सारे रिकॉर्ड को लेकर के अब तक चलते हैं तो मेन जो है फाइट कांग्रेस और आम आदमी BJP और कांग्रेस के बीच में है। लेकिन सूरत म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन, गांधीनगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन और aam aadmi party का जो जबरदस्त जमीनी प्रचार चल रहा है, जहां पर उनके मुख्यमंत्री केजरीवाल जी हर हफ्ते में तकरीबन दो दो बार यहाँ हैं और हर जगह उनका यंग कार्डर ऑर्गेनाइज कर रहा है। कांग्रेस यहाँ पर ऐसा लगता है कि भाई उन्होंने वो किया फिर वो ये कर कह रहे हैं। तो इफेक्टिवली जो लाइमलाइट लेने की बात है वो लाइमलाइट इस वक्त जो है aam aadmi party ले रही है और गेम प्लान भी बड़ा क्लियर नजर आता है। केजरीवाल के नेशनल एक्सपेक्टेशंस हैं या नेशनल एम्बिशंस हैं, ये जग जाहिर है। और गुजरात को वो यूज करके 2014 में वो लड़े थे वाराणसी से, पिट गए थे नरेंद्र मोदी के सामने। तो इस बार वो गुजरात के इलेक्शन को लेके और जो BJP का जो फोर्स चला है उनके खिलाफ, aam aadmi party के खिलाफ, एक एक करके वो हटा रहे हैं। उनकी अपनी स्ट्रैटेजी है, वे हिमाचल के लिए वो हटा दिया उन्होंने, दिल्ली के लिए वीक कर रहे हैं।
Gujarat एफर्ट भी वही चल रहा है। तो उस उस सारे सिनेरियो में गुजरात में BJP के सामने aam aadmi party, kejriwal अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे हैं और वो गुजरात के इलेक्शन को यूज कर रहे हैं। और बड़ा साफ ये है कि उन्होंने नैरेटिव तो बदल दिया है। नैरेटिव कैसे बदल दिया है कि भाई अब सवाल ये करते हैं और जवाब BJP देती है। अब वो वो जो चेंज हुआ है वो एक सबसे नोटिसेबल चेंज है। अब रही बात ए टीम और बी टीम की, तो देखिए ये तो जाहिर बात है कि अगर आप कांग्रेस को हटाने चले हो तो ये होगा, लेकिन एक एक और फैक्टर को आप नजरअंदाज नहीं कर सकते जब भी आप इस पूरे सिनेरियो को देखें, और वो ये है कि नरेंद्र मोदी का जो मेंटल मेकअप है वो किसी भी तरह के, के कंपटीशन को टॉलरेट नहीं करते, और वो उसको बहुत पहले से ही मैदान साफ करते थे। आप पूरी पॉलिटिक्स देख लीजिए, कंप्लीट पॉलिटिक्स देख लीजिए, आपको ये दिख जाएगा। एक के बाद 1995 जो ये कहा गया था शंकर सिंह वाघेला का रेबेलियन जो था वो केशु भाई के खिलाफ था, केशु भाई चीफ मिनिस्टर, पर केशु भाई के पीछे ताकत किसकी थी, कौन आदमी था? नरेंद्र भाई थे। तो वहां से जो प्रोसेस चली उसके बाद का सीन क्या हुआ, एक एक करके जितने पुराने नेता थे भारतीय जनता पार्टी, जितने पुराने नेता थे सब साफ हो गए। काशीराम राणा जो दक्षिण गुजरात के सूरत के कदावर नेता थे BJP के, सी आर पाटिल उनके अखबार के प्रेस को मैनेज करते थे, जो आज प्रेसिडेंट है स्टेट यूनिट। और उनने जब चेंज किया अपनी लॉयल्टी उस पीरियड में जब नरेंद्र मोदी गुजरात से बाहर थे, उसके बाद से स्थिति ये आ गई कि भारतीय जनता पार्टी के लोकल लीडरशिप के लोग कोई मिलने नहीं जा सकते थे काशीराम राणा से। मैं तो इन सब शहरों में टाइम्स ऑफ इंडिया के करस्पॉन्डेंट की तरह नौकरी कर चुका हूं, तो इन रीजनल सेंटर्स में मैंने नौकरी की है सालों, तो मैं जानता हूं। और इस वजह से आज कहाँ है ए के पटेल, कहाँ है? तो सारा का सारा क्लीन हो गया और एक नए लोग आए। वो नए लोग कैसे थे, कब हटा दिए जाते हैं, कैसे होता है, वो सब मालूम है। तो लिहाजा control, complete control on the party setup वो यहां भी उन्होंने रखा। उनकी जो सारी इंडस्ट्रियल इन्वेस्टर्स मीट जो थी, उस उस मीट का एक बड़ा भारी चीज ये थी कि नेशनल या इंटरनेशनल प्रोफाइल तो उन्होंने बिल्ड की, क्योंकि इंटरनेशनल पब्लिसिटी एजेंसी।